वानी को अच्छे से पता था कि कार में बैठा इंसान कौन है और वह इस वक्त कितने गुस्से में है। वानी को यह भी पता था कि अब आगे उसके साथ क्या होने वाला है। उसने गहरी सांस ली और कार के अंदर चली गई। कार में बैठते ही वानी को उस आदमी ने अपनी मजबूत बाहों में खीच लिया, जिससे वानी एक जटके में उस आदमी के चोड़े सीने से टकरा गई। वानी ने बिलकुल भी रियक्ट नहीं किया और ना ही उस आदमी की बाहों से निकलने की कोशिश की। थोड़ी देर की खामोशी के बाद वानी को अपनी कानों में एक सर्द आवाज सुनाई दी, आज कल तुम राहुल रायजादा के आसपास कुछ ज्यादा ही दिखाई देने लगी हो, क्या बात है, क्या वह तुम्हें पसंद आने लगा है, वानी ने शान्त इसे जवाब दिय नहीं, मैं राहुल से एक्सिडेंट ली, यहां कलब में टकरा गई थी, मैं जान बूज कर उसके पास नहीं गई थी, यह सिर्फ कॉइंसिडेंस था इसके अलावा और कुछ नहीं कोइंसिडन्स हाँ कोइंसिडन्स से ही उस राहूल रायजादा ने तुम्हारा हाथ पकड़ लिया यह महेज एक कोइंसिडन्स ही था जो तुम उसकी बाहों में जूल रही थी और उससे इतनी देर तक बात करती रही क्या तुमने मुझे बेवकूफ समझके रखा है वाणी हाँ बोलो आदमी ने अपने एक-एक शब्दों को चबाते हुए वाणी से बोला उसकी आँखें गुसे से लाल थी और वह अपनी ठंडी निगाहों से वाणी को घूर रहा था वाणी मैं तुम्हें आखिरी मौका देता हूँ जूट बोलने की हिम्मत तु बिलकुल मत करना क्योंकि मैं खुद अपनी आँखों से देखा है कि कैसे तुम उस राहुल से हंस-हंसकर बातें कर रही थी और उसके कितने करीब भी थी बताओ तुम उस राहुल राइजादा के बाहों में क्या कर रही थी वाणी ने आदमी के गुस्से से लाल चेहरे को देखा और फिर बिना डरे उस आदमी को फिर से एक्स्प्लेन करने की कोशिश की अयांश तुम गलत समझ रहे हो मैंने पहले ही बताया कि हम एक्सिडेन्टली मिल गए थे मैं बस वहां से बस पकड़ने की कोशिश कर रही थी और इतने में राहुल ने शायद मुझे देख लिया तु वह मुझसे बात करने के लिए आ गया था इससे ज्यादा कुछ नहीं है तुम बातों को कहीं और से कहीं और ले जा रहे हो जूट फिर से जूट क्या तुम जूट बोल कर ठकती नहीं हो वानी मुझसे बकवास करने की कोशिश मत करो क्या कहा तुमने की वह एक्सिडेन्टली तुमसे मिल गया और तुम्हें अपनी कार में लिफ्ट दे रहा था और तुम्हें सेफली घर पहुँचाने का उन्फर दे रहा था और तुम उससे कुछ बेड़ शेयर की बातीं भी कर रही थी है ना साफ साफ बताओ वानी की तुम दोनों कितने करीब आ चुके हो बोलो क्या मैं तुम्हारे लिए काफी नहीं हूँ कि तुम्हें अब राहुल रायजादा की भी जरूरत पड़ रही है हाँ क्या मैं तुम्हें ठीक से सेटिस्वाई नहीं कर रहा हूँ वानी आयांश की इतनी घटिया इलजाम सुनकर अपनी हाथों की मुठ्या कश लेती है उसकी आँखों के कोने लाल हो चुके थे वह अपनी हलकी भरी आँखों से आयांश को देख रही थी पर अब वह अपने सफाई में उसे कोई जवाब नहीं देती वानी अब और अपनी सिर्फ रिस्पेक्ट को गिर कर आयांश को कुछ भी समझता नहीं चाहती थी वानी को पता था कि उसके सामने बैठा हुआ यह इंसान उस पर कभी भरोसा नहीं करेगा आयांश वही समझेगा जो वह समझना चाहता है कोई फर्क नहीं पड़ता कि वह कितनी सफाई दे या फिर कितना भी सच बोले सामने वाला इंसान केवल उसी पर विश्वास रखता है जो वह देखता है वानी ने अब अपनी आँखों को बंद कर लिया वानी ना तो अब आयांश की घटिया बातें सुनना चाहती थी और ना ही उसकी नजरों में खुद के लिए डिसकस्ट लुक को देखना चाहती थी वही आयांश ने जब वानी का ऐसा रियक्शन देखता है तो उसका गुसा साथवे आसमान पर पहुँच जाता है आयांश वानी के गालों को दबाते हुए अपनी गुस्से भरी आवाज में कहता है वानी तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई अपनी आँखों को बंद करने की जब मैं तुमसे बात कर रहा हूँ तो तुम्हारी नजरे सिर्फ मुझ पर यानि आयांश महरा पर होनी चाहिए अभी के अभी अपनी आँखें खोलो वानी पर वानी के उपर आयांश के गुसे का कोई असर नहीं हुआ वह ऐसी ही अपनी आँखें बंद किये उसकी बाहों में घुसी रही आयांश वानी के इग्नुरंस को बरदाश्ट नहीं कर पाता और वह वानी के दोनों गालों को पकड़ कर उसके होटों पर अपने होटों को रख कर दबा देता है और वानी को किस करने लगता है धीरे धीरे आयांश की किस पैसनेट होने लगती है और वह अपने टंग को वानी के माउथ में इंटर करके उसे और ज्यादा पैसनेट होकर किस करने लगता है वही वानी वह अयांश की किसका कोई रिस्पांस नहीं करती, वह चुपचाप अयांश की बाहों में लेटी रहती है वह ना तो अयांश का साथ दे रही थी और ना ही उसका कोई विरोध कर रही थी हलांकि वानी के लिए यह कोई नई बात नहीं थी अयांश अक्सर ही जब उसे किसी बात पर गुसा आता था तो वह इसी तरीके से उसके साथ पेश आता था इसलिए वानी को अब इन सब चीजों की आदत सी हो गई थी अयांश वानी को किस करते हुए अपनी हरकतों को भी आगे बढ़ा देता है और उसके हाथ यहाँ वानी की बॉड़ी पर चलने लगते हैं और धीरे धीरे वानी के ड्रेस को भी उसकी बॉड़ी से अलग करने लगते हैं एक पैशनिट किसके बाद आयांश धीरे से अपने होटों को वानी के नेक पर रखतेता है और वहां भी किस करने लगता है किस करते वक्त आयांच एक बार हलके प्रेशर के साथ वानी के नेक पर अपने दांतों को गड़ा देता है जिससे कार में वानी की एक हलकी चीख गुन जाती है आयांच ज्यादा जेंटल नहीं था पर वह वानी के साथ ज्यादा रफ भी नहीं था बस वह अपने गुस्से के कारण वानी का खयाल जरूर नहीं रख रहा था देखते ही देखते दोनों के कपड़े पूरे गाड़ी में फैले हुए थे जहाँ गाड़ी में वानी की मधोश करने वाली सिस्कियां सुनाई दे रही थी तो वहीं आयांच की तेज सांसों की आवाज गूंज रही थी उसी रात तरिशा ने बहुत देड़ तक इंतजार किया लेकिन वानी ने फोन नहीं किया त्रिशा चिंतित थी और उसने उसे कई बार फोन किया लेकिन वानी ने कोई रिपलाई नहीं किया रात को एक बज चुके थे लेकिन वानी का न कोई व्याट सैप मैसेज आया था और नहीं कोई फोन आया था त्रिशा चिंता से करवट बदल ही रही थी कि उसका मोबाइल का रिंग टोन बजा सामने वाणी का मैसेज था. त्रिशा आज रात एक छोटी सी दुरघटना हो गई थी. मैं तुम्हें कल फोन करूंगी, चिंता मत करो. क्या सच में? पर तुम ठीक तो हो न, तुम्हें कोई जोट तो नहीं लगी न? त्रिशा ने परिशानी से पूछा. वाणी ने अपनी नम आँखों से एक नजर अपनी बगल में लेटे आदमी को देखा, जो इस वक्त काफी गहरी नींद में सो रहा था. अपने हैंडसम चेहरे और गुड लुकिंग फीचर्स के कारण, वा किसी क्रीक गौड की तरह लग रहा था, पर वाणी के लिए वा किसी डिमन से कम नहीं था, जो उसकी जिंदगी में केवल आँशू और दर्द ही लेकर आया था. वाणी ने अपना चेहरा आयाँश की तरफ से फेर लिया, और फिर अपनी चेहरे पर लुढ़कते हुए आंसों को पोचते हुए तरिशा को रिपलाई दिया, तुम अभी तक सो क्यों नहीं रही हो? बेशक मैं ठीक हूँ, क्या तुम नहीं जानती कि मैं कौन हूँ? मैं बस एक ड्रामे बाज लड़की हूँ, जो नशे में धुध होकर हंगामा कर रही है। तुम ने जबाब में रिपलाई किया, हाँ मुझे पता है कि तुम ड्रामे बाज हो, लेकिन तुम अभी भी एक लड़की हो, शार्किंग नाइट क्लब, ये वास्तव में एक अच्छी जगह नहीं है। मैंने तुम्हें पहले भी कितनी बार कहा है कि वहाँ काम करना छोड़ दो, पर तुम मेरी बात कभी सुनती ही नहीं हो। इधर से वाणी ने रिपलाई में लिखा, अरे मेरी जिनता वन्ती, चलो इसके बारे में बाद में बात करते हैं, तुम कहती हो कि ये जगह छोड़ दो, तो फिर मैं इसके बाद क्या करूँगी। तुम मेरे पास आ सकती हो, मैं तुम्हारा साथ दूँगी। मैं बहुत अच्छा खाना बनाती हूँ, तुम भी मेरे रेस्टोरेंट में आकर मेरा साथ दे सकती हो। इधर से वाणी ने रिपलाई किया, ओ गॉड़। तुम पहले से ही एक भागे हुई लड़की हो, जो इस वक्त उस क्रुएल अभिमन्यू राइजादा की चंगुल में फंस चुकी है। बेवकूफ लड़की, तुम्हें मेरा साथ देने की हिम्मत कहां से मिली? और वैसे भी मैं बहुत महंगी हूँ, तुम मुझे अपने उस छोटे से रेस्टोरेंट के पैसों से अफोर्ड नहीं कर पाओगी, ठीक है? भूल जाओ, जब मैं और नहीं जी पाओंगी, तो मैं तुम्हें परिशान करने के लिए ढूंडूंगी। अब सो जाओ, तुम्हें कल अपना रेस्टोरेंट भी खोलने होगा। तृशान ने रिपलाई किया, ठीक है, तुम भी जल्दी आराम करो। वानी ने अपना फोन बंद करके रख दिया, और एक नजर उस लग्जरियस रूम को देखा, जिसके बीचों बीच रखे किंग साइस बेड पर, इस वक्त वह लेटी हुई थी, और उसके बगल में लेटा हुआ था आयांश महरा। अयांश को देखते ही वानी की आँखों में आशू और गुस्सा दोनों उतर आया था, पर अफसोस वह अयांश को ना तो अपने आशू दिखा सकती थी, और ना ही अपने गुस्से को क्योंकि उसके पास ये हक ही नहीं था, अयांश ने कभी उसे ये हक दिया ही नहीं, और शायद उसके आंसुओं से आयांश को फर्क पड़ेगा भी नहीं। वार्णी को समझ नहीं आ रहा था कि वह अपने भाग्य पर हंसी या रोए। कहने को तो वह इस वक्त इंडिया के most successful businessman और young eligible bachelor कहे जाने वाले आयांश महरा के बगल में लेटी होई थी। जो महरा कार्पोरेशन का current CEO भी था। लेकिन इतने पास होकर भी वह अयांश के दिल तक नहीं पहुँच सकती थी। वह केवल उसके करीब रहकर उसके गुस्से को उसकी नफरत को झेल सकती थी। शायद इसकी वजह भी उसने खुद ही दी है। अगर उसने उस रात इतनी बड़ी गलती नहीं करती तो शायद आज वह आयांश के ट्रैप में फसी नहीं होती। वह भी एक आजाद लड़की होती और अपनी जिंदगी आजादी से कहीं और जी रही होती। पर ये सब वानी के लिए केवल एक सपना ही था। वानी न चाहते हुए भी अयांश के ट्रैप में फस चुकी थी। वानी ने अपनी आशू भरी आँखों से कुछ देर आयांश को देखा और फिर उसके हाथ को धीरे से अपनी कमर से हटाया और उठकर बातरूम में चली गई। दुसरी तरफ भी त्रिशा ने भी अपना फोन नीचे रखा और समय देखा। रात के लगभग दो बज रहे थ त्रिशा के दिमाग में आज अभिमन्यू का हैंसम चेहरा दिखाई दे रहा था। हालांकि चेहरा हैंसम था लेकिन त्रिशा को तो वह किसी नर्ग के देवता से कम नहीं लगता था। अचानक उसके बगल में लेटा हुआ छोटा मोटा बच्चा घूम गया और उसकी बाह माज लगाई ममी हालांकि अभे की आँखें बंद थी वह नीद में था पर वह नीद में भी त्रिशा को थप पाने के लिए आगे बढ़ा डरो मत मा मैं इस पार तुम्हारी रक्षा जरूर करूँगा त्रिशा का दिल दुखा और वह अचानक रो पड़ी उसने अभे को ग पर दुखा जरूर करना चाहता था फले ही अभे अभिमन्यू का बेटा था लेकिन फिर भी वह उसे चूब ही नहीं सकता वह ऐसा होने ही नहीं देगी वह जितना हो सकता था उतना अभिमन्यू को अभे से दूर रखेगी सुबह का वक्त त्रिशा आज जब सुबह रेस्टरेंट में पहुंची थी तो वह रेस्टरेंट को देख कर खुद भी दंग रहे गई थी एक रात में ही दुनिया उलट-बुलट हो गई रेस्टरेंट में पुराने साइन बोर्ड की जगह लाल रंग के चमकीले बोर्ड लगाए गए थे और रेस्टरेंट के दर्वाजे को भी नए में बदल दिया गया था यहां तक की रेस्टरेंट के हॉल के सामने की सड़क को भी साफ सुथरा करके लाल कालीन से धख दिया गया था कल परेशानी खड़ी करने वाले सभी गुंडे साफ सुथरे धंग के कपड़े पहन कर दर्वाजे पर खड़े थे जब उन्होंने तृशा को देखा तो उन्होंने जल्दी से पटाखे जलाए जो उन्होंने पहले से तयार किये थे कई आतिशबाजी और पटाखे के फूटने की आवाजों के बाद वे एक स्वर में चिल्लाए स्वागत है लेडी बॉस त्रिशा अचानक से डर कर दो कदम दूर हो गई थी उसने घबरा कर उन लोगों की तरफ देखा जो पटाखे जला रहे थे उसने हैरानी से उन गुंडों की तरफ देखा जो दमकते हुए चेहरों के साथ उसे ही देख रहे थे मानू वह अपनी प्रशंसा के लिए त्रिशा का इंतिजार कर रहे हो त्रिशा उन्हें देखते हुए गहरी सांस लेती है और मन ही मन वह इन सब चीज के लिए अभिमन्यू को कोस्ती है क्योंकि इन गुंडों का यहाँ पागलों जैसा व्यभार केवल और केवल अभिमन्यों के वजह से ही तो था त्रिशा उन गुंडों को देख कर एक आह भरती है और उन्हें बिना कुछ कहे सीधे रेस्टोरेंट के हाल से होते हुए किचन में चली जाती है और अपना डेली रूटीन का काम करने लगती है त्रिशा कुछ फूड प्रिपेयर करके जैसे ही बाहर आती है उसे एक सामने आदमी बैठा हुआ दिखाई दिया जिसने ब्लू शिर्ट और नेवी ब्लू कलर का पैंट पहना हुआ था दिखने में वह काफी डीसेंट और जेंटल मैन दिखाई दे रहा था उस आदमी ने जैसे ही त्रिशा को किचन से बाहर आते हुए देखता है तो वह अपनी जगह से खड़ा हो गया और त्रिशा के पास आकर उसके हाथ से खाना लेकर टेबल पर रखते हुए बोला त्रिशा तुम आ गई? मैं कबसे तुम्हारा वेट कर रहा था? वैसे आज तुम्हारे रेस्टोरेंट में कोई कस्टमर क्यों नहीं है त्रिशा उस आदमी को देखकर एक पल के लिए हैरान हो गई पर फिर वह भी अपने चेहरे पर एक हलकी स्माइल लाकर बुली अरे अजय तुम बनारस से कब वापस आ गए? क्या तुम्हारा काम हो गया? हाँ बिलकुल मेरा काम हो गया और मैं यहां तुम्हें कुछ देने के लिए आया हूँ यह कहते हुए अजय ने तुरंट टेबल पर रखे एक पैकेट को आगे बढ़ाते हुए त्रिशा से बोला त्रिशा मैं बनारस से वहां की फेमस बनारसी साड़ी तुम्हारे ले लेकर आया हूँ प्लीज इसे मना मत करना यह काफी फेमस है और तुम पर बहुत अच्छी भी लगेगी बस एक बार से ट्राई करो तुम्हें जरूर पसंद आएगी त्रिशा ने अजय को मना करते हुए कहा अरे अजय इसकी क्या जरूरत थी तुम्हें पता है ना कि मैं साड़ी ज्यादा नहीं पहनती और फिर विमला काकी को पता चला तो वह तुम पर काफी नाराज होने वाली है तो इसे ले जाओ और विमला काकी को ही दे देना अजय ने तुरंत त्रिशा का हाथ पकड़ लिया और उसके हाथ पर साड़ी पकड़ाते हुए बोला मैं माँ को पहले ही साड़ी दे चुका हूँ ये स्पेशली मैं तुम्हारे लिए ही लेकर आया हूँ तो इसे तुम्हें ही एकसेप्ट करना होगा प्लीज इसे रख लो ना त्रिशा त्रिशा अजय से बात करने में इतना खो गई कि उसे रेस्टोरेंट के बाहर कार रुकने की आवाज सुनाई नहीं दी अजय और त्रिशा एक दूसरे से बात कर ही रहे थे कि तभी एक आदमी चारकुल ग्रे कलर का बिजनिस सूट पहने हुए इंटर करता है उसके रेस्टोरेंट में इंटर करते ही सामने का नजारा देखते ही उसका पूरा चेहरा डार्क हो गया और उसके हाथों की मुठिया बन गई सामने एक लड़के ने त्रिशा का हाथ पकड़ रखा था और त्रिशा उस लड़के से बहुत ही मुस्कुरा कर बात कर रही थी और वह लड़का भी त्रिशा को बड़े प्यार से मुस्कुराते हुए देख रहा था यह देखते ही अभिमन्यू का पारा सातवें आसमान पर पहुँच जाता है। यह आदमी जो अभी अभी रेस्टुरेंट में इंटर हुआ था वह अभिमन्यू रायजादा था। रेस्टुरेंट में इंटर करते ही जब उसने त्रिशा और उस लड़के को इतने करीब देख तो उसका चेहरा गुस्से से काला पड़ गया। जो गुस्से से जलती हुई निगाहों से उसी तरफ देख रहा था। यह देखते ही त्रिशा के हाथ पाव फूल उठाते हैं और उसके हाथ से ट्रे छूट कर जमीन पर गिर जाती है। अचानक से यह नर्क का देवता यहां क्यों आकर प्रकट हो गया है। अब इसे और क् त्रिशा महसूस कर पा रही थी कि अभिमन्यू काफी गुस्से में है। इस से वह और भी ज्यादा ड़ जाती है। भगवान आप मेरे साथ हमेशा इतना बुरा क्यों करते हैं जब भी मैं एक खाई से निकलती हूँ तो आप मुझे उसी वक्त एक दुसरी गहरी खाई में भीक देते हैं। त्रिशा बिना सोचे समझे अपने कदमों को पीछे लेती है और तेजी के साथ किचन की तरफ चली जाती है। वह यह भी नहीं सूचती कि उसके इस कदम से अभिमन्यू उसके बारे में क्या सूचेगा। वह उसे वक्त बस अपनी जान बचाकर वहां से भ पहले ही दो हाथ उसके दोनों बाजूओं को पकड़े हुए थे और वह इस वक्त हवा में लटक रहा था। वह और कुछ बोल पाता कि वह दो मजबूत आदमियों द्वारा रेस्टरेंट के बाहर फेंग दिया गया था। अजय भौन्चक्का होकर कभी खुद को देखता तो कभी सामने खड़े हटे-कटे बौडिगार्ड्स को देखता जिन्होंने उसे किसी फूलों की तरह उठा कर बाहर फेंग दिया था। उन बौडिगार्ड्स को देखकर अजय फिर और कुछ बोलने की हिम्मद भी नहीं करता। वह थोड़ी देर उन्हें देखता है और फिर बिना एक भी शब्द बोले पतली गली को पकड़ कर चुप चाप वहां से चला जाता है। वही बौडिगार्ड माग भी चतुराई से बाहर जाकर खड़ा हो गया ताकि कोई और रेस्टोरेंट में ना आ सके। रेस्टोरेंट में सिर्फ अभिमन्यू और त्रिशा ही बचे थे। अभिमन्यू का गुस्सा अभी भी शान्त नहीं हुआ था लेकिन अब जब वह आदमी उसके सामने नहीं था तो उसे काफी अच्छा महसूस हो रहा था। अभिमन्यू को अंदर जाकर त्रिशा को ढूंडने की कोई जल्दी नहीं थी। वह थोड़ी देर वही खड़ा होकर किचन को घूरता रहा और फिर उसने एक नजर सामने रखे खाने को देखा जिससे अभी भी बहुत ही अच्छी खुश्बू आ रही थी। अभिमन्यू घूर कर उसके मन में क्या आता है कि वह जाकर उस टेबल में बैठ जाता है और ध्यान से खाने को देखने के बाद उसने एक चम्मच उठाया सामने एकदम सिंपल सा रायता और राजमा चावल रखा हुआ था उसने राजमा चावल को मिक्स किया और उसे अपने मूँ में डाल लिया आज द्रिशा ने जो डिश बनाई थे विस सभी घर में बने हुए साधारन तेल और मसाले से बन अबिमन्यू खाने को बड़े ही उत्सुकता से देख रहा था वह अपनी चम्मच को पकड़ते ही दंग रह गया उस लजीज खाने का स्वाद उसके पूरे मूह में घुल गया इस पल को वह डिस्क्राइब नहीं कर सकता था वह खुद को कंट्रोल नहीं कर सका और अबिमन्यू की आखें धीरे धीरे ठंडी हो गई उसने अन्य तीन डिश का स्वाद चखा और उसकी आखों में गुस्से की धुंद और भी तेज हो गई यह उन दो बार से अलग था जो उसने पहले खाया था त्रिशा ने उस आदमी के लिए जो खाना बनाया था वह खाना उसके खाने से कहीं ज्यादा डिलीशिस और मन को खुश कर जाने वाला था तब ही अचानक अब अभिमन्यू की नजर नीचे पड़े पैकेट पर जाती है और वह उसे तुरंत जुक कर उठा लेता है वह जैसे ही पैकेट को खोलता है उसमें से एक बेहत सुन्दर सी साड़ ही निकलती है साड़ी को देखते ही एक बार फिर अभिमन्यू की आँखों में गुस्सा उतर आया था अभिमन्यू को वह पल याद आया जब उस आदमी ने त्रिशा का हाथ पकड़ा हुआ था और वह दोनों एक दूसरे से काफी हंस हंस कर बात कर रहे थे इस से साफ था कि त्रिशा उस आदमी को काफी अच्छे से जानती है और शायद उसके काफी करीब भी है ये खयाल आते ही एक बल में ही अभिमन्यू की आँखे ठंडी हो गई और उसकी पकड़ उस साड़ी में मजबूत हो गई वही त्रिशा बेचैनी से रसोई में इधर उधर भाग रही उसे क्या करना चाहिए न केवल वह कमीने गुंडे सुबह से यहां डेरा जमा के बैठे है बलकि अभिमन्यू भी अब यही आ गया था इस बार तो खुशी भी यहां नहीं थी और नहीं अभै वह अकेली थी त्रिशा रोना चाहती थी उसके लिए यह जिंदगी हर दिन उसे लगा कि अब शायद बहुत देर हो चुकी है अभिमन्यू पहले से ही किचन में इंटर कर चुका था और अपनी लाल आखें उस पर टिकाए हुए था अभिमन्यू के चेहरे पर एक मुसकान दिखाई दे रही थी लेकिन त्रिशा को वह खत्रे का संकेत लग रहा था औ नारसी साढ़ी को त्रिशा के सामने कर दिया त्रिशा अभिमन्यू के शब्द से ही उसका गुस्सा भाप सकती थी त्रिशा ने आगे बढ़कर उस साढ़ी को लेने की हिम्मत नहीं की बलकि वह धीरे धीरे अपने कदमों को पीछे करने लगी क्योंकि अभिमन्यू हुस्स शरीर के बीच में दबा दिया अब अभिमन्यू का चेहरा त्रिशा के ठीक सामने था अभिमन्यू अभी बहुत चमकदार दिखाई दे रहा था जैसे खिले आकाश में सूरज कोई भी उसका मुकाबला नहीं कर सकता था वह जितना ज्यादा हैंसम और चार्मिंग लग रहा था उतना ही वह भयानक, धंडा, क्रूर भी था उसकी काली गहरी लाल आँखें त्रिशा पर ही टिकी हुई थी मानो उसकी आँखें कोई लैंप हो और वह त्रिशा को बारीकी से स्कैन कर रही हो त्रिशा के दिल में हमेशा ही अभिमन्यू के लिए एक गहरा डर था जो समय के साथ और भी ज्यादा बढ़ा हो गया है त्रिशा खुद को नियंतरित नहीं कर पाई उसने कल रात ही खुद को समझाया था कि उससे अभिमन्यू से इतना डरने की जरूरत नहीं है, लेकिन अब जब वह उसके सामने आया, तो वह अभी भी असहज रूप से डर गई थी. त्रिशा खुद को नियंतरित नहीं कर पाई, उसने कल राद खुद से कहा था, कि उसे अभिमन्यू से इतना डरने की जरूरत नहीं है, लेकिन अब जब वह उसके सामने आया, तो वह अभी भी असहज रूप से डर गई थी. त्रिशा ने अपना शरीर कितना भी सिकोड लिया हो, ये बेकार था. अभिमन्यू पहले ही उसके काफी करीब आ चुका था. वह लगभग पूरी तरह से अभिमन्यू द्वारा दीवार से सटा दी गई थी. अगर दूर से देखा जाये तो ऐसा लगेगा जैसे कि वह अभिमन्यू की बाहों में थी. तरिशा हमेशा ही खाना बनाते समय मास्क लगती थी. इस वक्त भी उसके चहरे पर मास्क था. पर वह उस मास्क के जर्ये से भी अभिमन्यू के शरीर से आ रही भीनी भीनी सेंट की खुश्बू को महसूस कर सकती थी. उसके सेंट की खुश्बू भी बिलकुल उसकी तरह ही ठंडी थी जो उसके नाक से होते हुए सीधा उसके पूरे शरीर में पहुँच रही थी त्रिशा के माथे पर ठंडे पसीने की एक परत थी और उसके बाल पसीने में भीगे हुए थे जिसके कारण उसके कुछ पाल उसके चेहरे से चिपक गए थे उसकी आँखें भए से भरी हुई थी वह एक हिरन के बच्चे की तरह लग रही थी जिसे एक लाचार स्थिती में मजबूर किया गया था और उसके पास भागने के लिए कोई जगे नहीं थी अभिमन्यू ने अपना दाहिना हाथ उठाया और तरिशा के चेहरे की ओर बढ़ाया तरिशा अभिमन्यू के हाथों को अपनी तरफ बढ़ता देखकर सिकुड गई डर से उसने अपना सिर घुमाया और अपनी आँखें बंद कर ली उसके आंसू लगभग बहने के कगार पर थे हालां कि अगले ही पल उसने महसूस किया कि एक ठंडा हाथों उसके माथे पर चिपके हुए बालों को धीरे से निकाल रहे थे अभिमन्यू की हरकतें बहुत कोमल थी उसकी उंगलिया त्रिशा के माथे पर धीरे से रगड रही थी त्रिशा चौक उठी उसने अपनी आँखें खोली अपनी आँसू भरी आँखों में धेर सारी हैरानी लिए अभिमन्यू को देखा अभिमन्यू जब अंदर आया था तो वह काफी गुस्से में था लेकिन अब जब त्रिशा उसे देख रही थी तो उसे अभिमन्यू के एक्स्प्रेशन काफी सौफ्ट और जेंटल दिखाई दे रहे थे अभिमन्यू की ये हरकत त्रिशा को बिल्कुल भी समझ नहीं आ रही थी अगर वह कुस्से में है तो फिर वह इतनी प्यार से उसके साथ बहेव क्यों कर रहा है आखिर यह करना क्या चाहता है पर वह आगे कुछ सोच पाती उससे पहले ही उसे अपनी गीली आँखों पर एक ठंडी हवा का जोंका महसूस हुआ अभिमन्यू ने त्रिशा के आँखों पर हलकी से फूंक मारी जिससे त्रिशा की काली आँखें बड़ी हो गए और वह अपनी बड़ी बड़ी आँखों से अभिमन्यू की आँखों में देखने लगी त्रिशा एक पल के लिए अभिमन्यू की आँखों में देखते हुए उसकी नशीली आँखों की गहराई में खो गई थी. इस वक्त में त्रिशा अपने डर को पूरी तरीके से भूल गई थी, और वह एक टक अभिमन्यू की आँखों में देख रही थी, कि तभी अचानक से त्रिशा को अपनी ठुड़ी पर दर्द हुआ, अभिमन्यू ने त्रिशा की ठुड़ी पर चुटकी काटती थी, जिसे त त्रिशा को हलका दर्द महसूस हुआ, लेडी बॉस क्या हुआ, आप कहां खो गई हैं, आप ठीक तो हैं, आप मुझे कुछ खोई-खोई सी दिखाई दे रही हैं, त्रिशा काप उठी, अभिमन्यू ने उसे देख लिया था, त्रिशा ने अपने दांत पीसते हुए काप आपती हुई आवाज में कहा, नहीं, मैं नहीं, मैं ठीक हूँ, मुझे कुछ नहीं हुआ है, उसने अपनी नजरों को अभिमन्यू की ऊपर से फेर लिया और इधर-उधर देखने लगी, ओ, फिर ठीक है, वैसे वो आदमी कौन था, जो बाहर तुम्हारे साथ बातें कर र लेकिन उसकी शब्दों में काफी रूखापन था, उसकी शब्दों से हलका उससा जलक रहा था, तृष्षा अभिमन्यू के सवाल से शौक्ट हो गई, वह पहले से ही अभिमन्यू की बाहों में डरी सहमी सी खड़ी थी, लेकिन अब वह ठीक से खड़ी भी नहीं हो पा रह थी, तृष्षा के पैर कमजोर हो गए और वह दीवार से नीचे खिसकना चाहती थी, हालांकि तृष्षा की यह कोशिच भी बेकार गई और अभिमन्यू पहले ही उसकी हरकत को भाप गया, और उसने तुरंथ ही तृष्षा की नाजुक कोमल पतली कमर को मजबूती से अपनी कमर पर महसूस करते ही तृष्षा हिंसक रूप से कांपने लगी, तृष्षा ने तुरंथ अपने हाथों को बढ़ा कर अभिमन्यू के हाथों को अपनी कमर से हटना चाहा पर उसके हाथ जो खाना बनाने के कामों में कुशल थे, वह हाथ इतने मजबूत नहीं है कि वह अभिमन्यू को पीछे धकेल सके, बलकि तृष्षा की कोशिश के कारण अभिमन्यू की पकड उसकी कमर पर पहले से कहीं ज्यादा मजबूत हो गई थी, और वह अपनी सर्द निगाहों से तृष्षा को घूरने लगा, तृष्षा को महसूस हुआ कि उसकी कमर तूटन के से दिखाई दे रही थी, अभिमन्यू के हाथ तृष्षा की पतली कमर पर लिप्टे हुए थे, अभिमन्यू ने महसूस किया कि तृष्षा कुछ ज्यादा ही पतली है, उसमें अपने एक हाथ से ही लगभग तृष्षा की पूरी कमर को पकड लिया था, अभिमन्यू अ अब जब एक बार फिर त्रिशा की नाजुक और रुई से भी ज्यादा कोमल कमर को पकड़ रहा था, तो उसे अचानक से पाँच साल पहले की रात की यादों ने घेर लिया, उस रात जब अभिमन्यू ने त्रिशा की कमर को पहली बार छुआ था, तब भी वह इसी तरह से इतनी ही कोमल और नाजुक थी, जितनी वह अब है, और यह याद आते ही उसे पाँच साल पहले की वह रात याद आ गई, जिससे अभिमन्यू के आँखों में एक बिजली सी कौड गई, और वहाँ अपनी गहरी नशीली आँखों से त्रिशा को देखने लगा, उसकी आँखों में एक साथ कई सारे इमोशन्स दिखाई देने लगे, त्रिशा को देखते हुए अभिमन्यू इतना खो गया, उसे पता ही नहीं चला, कि कब उसके हाथ त्रिशा के कमर में मूब्मेंट करने लगे थी, अभिमन्यू की उंगलियां धीरे धीरे त्रिशा के कमर में हरकत करने लगी थी, जिससे त्रिशा की बोड़ी एक दम से अकड़ गई, उसे ऐसा लगा जैसे उसके शरीर का खून उलटी दिशा में बहने लगा है, और उसका पूरा दिमाग खाली हो गया था, वह किसी पत्थर की मूर्ती की तरह एक दम सीधी खड़ी हो गई थी, जैसे वह अभी इस दुनिया में हो ही ना, अभी मन्यू त्रिशा के रेक्शन को देख कर अपने मन ही मन खुश हो रहा था, क्योंकि ये बिलकुल वैसा ही रेक्शन था, जैसे उसने पांच साल पहले महसूस किया था, त्रिशा ने पहली बार भी बिलकुल इसी तरह की हरकत की थी, अभी मन्यू जुका और उसने त्रिशा के कानों में बहुत धीरे से फुस-फुसाया, त्रिशा, तुमने जवाब नहीं दिया कि वह इंसान कौन था और वह तुम्हारे इतने करीब क्यों था, त्रिशा का माइन पूरी तरीके से ब्लैक हो चुका था, वह अब एक रोबोट की तरह लग रही थी, और उसने सब कॉंशियसली बिना ठीक से अभी मन्यू की बात सुने अपना सिर हिलाया, उसमें अब और बोलने की हिम्मत नहीं हुई, त्रिशा सोच समझ कर जवाब दो, क्या तुम ये कहने की हिम्मत कर रही हो कि वह आदमी मुझे भी ज्यादा तुम्हारे करीब है, हम? अभी मन्यू धीरे मगर अपनी बेहद धंडी आवाज में फुस फुस आते हुए बोला, त्रिशा के जवाब से अभी मन्यू जो अभी शान्थ हुआ था, उसका गुस्सा फिर से बढ़ने लगा था, वह अपने अलावा किसी और को त्रिशा को देखने की भी इजाज़त नहीं देता, और ये बेवकूफ लड़की क्या कह रही है कि वह आदमी उसके करीब था, आखिर वह आदमी कब इस पागल लड़की के करीब आया, और वह कितना करीब है इस लड़की के, इस खयाल मात्र से ही अभिमन्यू का दिमाग घूम गया था, और वह अपनी ठंडी निगाहों से त्रिशा को घूरने लगता है, वही त्रिशा एक बार फिर जब उसने एक साथ अभिमन्यू के गर्म सांसों की गर्मा हट, और ठंडी आवाज को अपने कानों के पास महसूस किया तो, इस बार त्रिशा को एक जटका सा लगा, और वह एक दम से घबरा कर इधर उधर देखने लगी, ऐसा लग रहा था जैसे कि वह किसी बुरे सपने से उठी हो, पर जब उसने सामने देखा तो उसे महसूस हुआ कि उसका बुरा सपना तो उसके सामने ही खड़ा है, जिसे वह किसी भी तरीके से टाल नहीं सकती थी, त्रिशा हकलाते हुए जल्दी से जवाब दिया, नहीं नहीं बिलकुल नहीं, वह आदमी मेरे करीब नहीं है, वह बस मेरा पडोसी है और वह किसी काम से बनारस गया था, तो वह अपने मां के साथ साथ मेरे लिए भी गिफ्ट लेकर आया था, इस से ज्यादा कुछ नहीं है, मैं सच में उसके करीब नहीं हूँ, तुम कह रही हो कि वह तुम्हारे करीब नहीं है पर भला कौन सा बडोसी इतनी दूर से किसी के लिए गिफ्ट लेकर आता है और वह भी साडी क्या तुम्हें पता है कि साडी देने का क्या मतलब होता है एक आदमी एक लड़की को साडी तभी देता है साफ साफ बताओ तुम भी उस आदमी के लिए कुछ महसूस करती हो बताओ क्या तुम भी उसे आदमी को पसंद करती हो जैसे वह आदमी तुम्हें पसंद करता है तुम्हा खुल गया वह अपनी आँखें भाड़े हैरानी से अभिमन्यों को देख रही थी ये आदमी क्या बक्वास कर रहा था वो भला क्यों अजय को पसंद करने लगी और अजय वो मुझे क्या पसंद करेगा उसने सबको पहले ही बता रखा है कि वो शादी शुदा थी और उसे तो काफी अच्छे से पता है कि मेरा एक चार साल का बेटा भी है ये आदमी कैसी बिना सरपैर की बातें कर रहा है अभिमन्यू के बिना मतलब की इल्जाम को सुनकर अब त्रिशा को गुसा आने लगा था उसने गुसे से अभिमन्यू को धक्का देने के लिए हाथ बढ़ाया लेकिन अभिमन्यू तृष्षा से कहीं ज्यादा तेज था, उसने फूर्ती दिखाते हुए उसकी कलाई पकड़ ली। अभिमन्यू ने तृष्षा का हाथ पकड़ा, उसे अपने सिर के ऊपर उठाया और दीवार से सटा दिया। तृष्षा, तुम्हें क्या लगता है? तुम मेरी पकड़ से इतनी आसानी से आजाद हो जाओगी? भूल जाओ! तुम पांच साल पहले जरूर मेरी पकड़ से बचकर निकल गई थी, लेकिन इस बार सूचना भी मत कि मैं तुम्हें किसी भी हाल में छोड़ने वाला हूँ। तुम कितनी भी कोशिश कर लो! तुम्हें अब रहना मेरी बाहों के कैद में ही है। अभी मन्यू की धमकी सुनते ही तुरंत तृष्षा ने कसमसाना छोड़ दिया और अपनी लाल आँखों से अभी मन्यू को देखने लगी। कहना मुश्किल था कि तृष्षा की आँखे रो ने की वजह से लाल थी या फिर अब गुसे की वजह से हो गई है, हालांकि उसकी आँखों से आंसू भी निकल रहे थे। दरब्रसल तृष्षा को अभी मन्यू की इन हरकतों से गुसा भी आ रहा था और उसकी चोड़ने को तयार नहीं था अभिमन्यू उसे जबर्दस्ती अपनी बाहों में कैद कर लिया था और अब वह उसे चोड़ने को तयार नहीं था त्रिशा को सच में समझ नहीं आ रहा था कि आखिर अभिमन्यू आखिर चाहता क्या है वह उसे बार बार पांच साल पहले की बातों को याद दिलाकर क्यों डराने की कोशिश कर रहा है अब इतने सालों बाद वह पुरानी बातों को क्यों कुरेद कर धमकी दे रहा है तृशा का दिमाग खाली हो गाया था क्या वह उसे डराकर heart attack दिलाने की कोशिश कर रहा है त्रिशा ने गुस्से से जबरदस्ती उससे अपना हाथ खीचने की कोशिश की लेकिन वह अभिमन्यू की मजबूत पकड़ से निकल नहीं पाई बलकि अभिमन्यू की पकड़ और भी मजबूत होती गई वही त्रिशा का कापता हुए शरीर को देखकर अभिमन्यू का गुस्सा बढ़ता जा रहा था अभिमन्यू ने त्रिशा को संघर्ष करते, डरते और भागते हुए देखा उसका मूड धीरे धीरे खराब होता जा रहा था जैसे काले बादलों ने सूरज को ढख लिया था और रोशनी दिखाई नहीं दे रही थी उसने अचानक त्रिशा को अपने शरीर के नीचे दबा दिया अब त्रिशा का नाजुक शरीर अभिमन्यू के भारी भरकम और मजबूत बॉड़ी से चिपका हुआ था अभिमन्यू अब काफी अच्छे से त्रिशा के कूमल शरीर को महसूस कर पा रहा था त्रिशा उसके सामने किसी छोटे से मेमने की तरह लग रही थी जो उसके भारी भरकम शरीर के नीचे पूरी तरीके से दब चुकी थी अभिमन्यू अपनी मिस्टीरियस आंखों से त्रिशा के चेहरे को देख रहा था। वह त्रिशा की आंखों में अपने लिए गुसा और नफरत दोनों देख रहा था। त्रिशा की आंखों में खुद के लिए नफरत और गुसा अभिमन्यू बिलकुल भी सहन नहीं कर पा र अब अभिमन्यू के होंट लगभग त्रिशा के कॉलर बोन को छू रही थे। और किसी फीलिंग को समझ नहीं पा रही थी। अब अभिमन्यू के नजदीकी को बर्दाश्ट नहीं कर पा रही थी। अभिमन्यू को त्रिशा की ये कोशिश बिल्कुल भी पसंद नहीं आ रही थी। सीधे त्रिशा के एक दम लाल चेयर जैसे होटों पर गई जो काफी देर से मास्क के अंदर रहने के कारण एक दम लाल हो गई थे। और त्रिशा इस वक्त अपने होटों को दांतों के बीच में फंसाए हुए कुतर रही थी। जिससे वह डाक रेड रोज की तरह लाल दिखाई देने लगे थे। उसके होट छोटे हार्ट शेप में थे। जिससे वह और भी ज्यादा अट्रैक्टिव लग रहे थे। आज तक किसी भी लड़की की हिम्मत नहीं हुई कि वह मेरे करीब भी आ सके लेकिन तुम मेरी जिंदगी में पहली ऐसी लड़की थी जिसने मुझे यूज किया और फिर वहां से भाग निकली। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरा यूज करके भागने की हां। और तो और वहां से भागने के बाद तुम यहां कोलकाता में बाकी आदमियों के साथ टाइम पास कर रही हो। और मैं तुम्हें पागलों की तरह हर जगय ढूंड रहा हूं। तृशा क्या तुमने मुझे बेवकूफ समझाये हां। तृशा स्तब्ध थी। उसका मूह खुला हुआ था और आखें डर से चौड़ी हो गई थी। मतलब वह सही थी अभिमन्यू को सब कुछ याद था। वह पांच साल पहले वाली रात भी। मतलब वह अभी तक केवल नाटक कर रहा था। तृशा कुछ कहना चाह रही थी। लेकिन वह बोल नहीं पा रही थी। बस डर के कारण उसके होट हवा में हिल रहे थे। अभिमन्यू की नजर कब से तृशा के होटों पर ही थी। और जब उसने तृशा के छोटी-छोटी नाजुक होटों को हवा मे हिलते हुए देखता है तो वह खुद की बढ़ते इमोशन्स को कंट्रोल नहीं कर पाया और धीरे से जुक कर तृशा के होटों को अपने होटों में दबा लेता है। तृशा को अपने शरीर में अचानक से करंट का जटका सा महसूस हुआ और वह सब कॉंशियस रूप से का अचानक से सील हो चुके थे। तृशा कुछ भी रियक्ट नहीं कर पाई पर जैसे ही अभिमन्यू के होटों पर मूवमेंट करना शुरू करते हैं। तृशा एक दम से होश में आ जाती है और अभिमन्यू को खुद से अलग करने की कोशिश करती है। वह अपने छोटे तृशा की कोशिश से अभिमन्यू को किसमे डिस्टरबेंस में हसूस हुई। उसने तुरंत ही उसके दोनों हाथों को एक हाथ से पकड़ कर तीवार से लगा देता है। और दुसरे हाथ से उसकी कमर को थाम कर खुद से और ज्यादा चिपका लेता है। अभिमन्यू प्रिशा के हूंट पहले से ही खुले थे, इसलिए अभिमन्यू आसानी से त्रिशा के टंग अपने टंग में उल्जा लेता है और अपनी किस को पैशनेट कर देता है। त्रिशा को पूरी तरह से पाना चाहता था। पर इधर उधर चलने लगे थे, जिससे त्रिशा मचलने लगी थी, एक लॉंग पैशनेट किसके बाद आखिरकार अभिमन्यू ने त्रिशा को छोड़ दिया, छोड़ते ही त्रिशा गहरी-गहरी सांसे लेने लगी, और गुस्से के साथ अभिमन्यू को घूरने लगी, हव सनकी भी हो गया है, त्रिशा के लिए दिन प्रति दिन अभिमन्यू को समझना और कठिन होता जा रहा था, अभिमन्यू का अचानक से त्रिशा के साथ ऐसा व्यभार करना, त्रिशा को पूरी तरीके से हिला देने के लिए काफी था, अभिमन्यू के पल-पल बदलते बिहे अपने अंगूठे से अहटाते हुए अपनी गहरी आवाज में बोला, यह तो बस शुरुवात है तुम इन पांच सालों में मेरे साथ बहुत ज्यादा खेल चुकी हो, पर अब बारी मेरी है और तुम देखते जाओ, जो पहले मेरा था, वह सब कुछ अब मैं वापस ले लू चोटे-चोटे हाथों को उठाया और जोर से अभिमन्यू को धक्का दिया, जिससे इस बार अभिमन्यू एक कदम पीछे हो जाता है, हालांकि तृष्या के धक्के में ज्यादा ताकत नहीं थी, पर फिर भी इस बार अभिमन्यू तृष्या से खुद को दूर कर लिया, क्य लेकिन पांच साल पहले उसने भी तो कुछ ऐसा ही किया था, तो अब भला वह उस पर कैसे चिला सकती थी, वह भी तो लगभग जबरदस्ती ही अभिमन्यू के गले पड़ी थी, तृष्या अपना गुस्सा बाहर नहीं निकाल पा रही थी, जिसके कारण अब वह रोने अपने दिल में कुछ भारी पन सा महसूस हुआ, ये बेवकूफ लड़की इतनी कमजोर क्यों है, ये स्टुपिड हर बात पर रोने क्यों लगती है, वह तो यहां तृष्या को एक बार देखने आया था, लेकिन यहां तो सब कुछ उल्टा हो गया, उसने ना चाहते हुए भी शायद तृष्या को हर्ट कर दिया, जिसके कारण वह अब रो रही है, अभिमन्यू ने थोड़ा रुक कर तृष्या को देखा, और फिर वह अचानक से जुका, और तृष्या के आँखों से निकल रहे आंसूं को धीरे से अपने लब्बों से पी लिया, पर आंसूं को पीने के बाद भी अभिमन्यू ने अपने होठों को तृष्या की आंक से नहीं हटाया, बलकि वह तृष्या के नाजुक पुतलियां को काफी देर तक यूँ ही अपने होठों से महसूस करता रहा, ओ माई कुटनिस, तृष्या, तृष्या दीदी, आप कहा हो, हे भगवान क्या मैं कुछ गलत देख रही हूँ, क्या ये हमारा रेस्टोरेंट है, तृष्या दीदी, ये फ्रीजर भी नया है, अंदर बीर और ड्रिंक सब कुछ बिलकुल फ्रेश रखा हुआ है, वाह ये टेबल और कुरसियां बहुत महंगी लग रही है, यहां राद भर में क्या ह हो गया, तृष्या दीदी, क्या आप प्रसोई में है, खुशी फुदकते हुए किचन की तरफ दोड़ी, तृष्या दीदी, खुशी उतसा से एक जटके में किचन के अंदर घुस चुकी थी, जब उसने अपने सामने का द्रिश्य देखा, तो वा क्षन भर के लिए स्तब रह गई, और उसकी आवाज अचानक निकलनी बंद हो गई थी, तृष्या दीदी, खुशी उतसा से एक जटके में किचन के अंदर घुस चुकी थी, पर जब उसने अपने सामने का द्रिश्य देखा, तो वा क्षन भर के लिए स्तब्ध रह गई, और उसकी आवाज अचान बंद हो गई, वह इतनी शौक थी कि कुछ देर के लिए तो बोल ही नहीं पाई, पर अभिमन्यों की घूरती हुई नजरों को महसूस करके, वह जल्दी अपने शौक्ट एक्स्प्रेशन के साथ बोली, ठीक है, ऐसा लगता है कि मैं गलत समय पर आ गई हूँ, मैं आप अभिमन्यों और त्रिशा को देख रही थी, इस वक्त उसकी त्रिशा दीदी उसके सामने अभिमन्यों रायजादा की बाहों में बहुत करीब होकर खड़ी हुई थी, और अभिमन्यों रायजादा त्रिशा दीदी को किस कर रहा था, सच में यह नजारा जितना ज्यादा स सबक सिखाने के बाद जब अभिमन्यू रेस्टोरेंट से चला गया था. तब जाकर खुशी को पता चला था कि दरसल अभिमन्यू कौन था और वा कितना भयानक इंसान है. अभिमन्यू ने जब देखा कि खुशी अपनी जगह से हिल नहीं रही है तो उसने खुशी की तरफ अपनी बेहद ठंडी नजरों से घूरा और अपनी सर्द आवाज में बोला. तुम्हें पता है कि ये सही समय नहीं है. तो तुम बाहर क्यों नहीं जा रही हो? क्या तुम मेरे द्वारा बाहर भेजने का इंतजार कर रही हो? खुशी वास्तव में अभिमन्यू के शब्दों में इतना ठंडापन महसूस करके आग्याकारी धंग से बाहर आ गई. वह जतना ज्यादा अभिमन्यू के एक अमीर बिजनिसमैन होने की बात पर खुश हुई थी. उतना ज्यादा ही वह उसकी क्रुएल्टी को सुनकर डर भी गई थी. इसलिए उसने फिलहाल अभिमन्यू से दूर रहने में ही खुद की भलाई समझी. वही अभिमन्यू की इस ह त्रिशा को जाने नहीं दिया. उसने अभी भी त्रिशा को अपनी बाहों में मजबूती से पकड़े रखा. त्रिशा ने फाइनली अपनी आँखों को उठाया और अपनी रोती हुई आवाज में बोली. मुझे दर्द हो रहा है प्लीज मुझे छोड़ो. मुझे जाने द दबाव के कारण महसूस कर पा रही थी. वह अब आंसू बनके बाहर निकल रहे थे. त्रिशा को वाकई लग रहा था कि अभी मन्यू बहुत ज्यादा क्रुएल है. वह ऐसे कैसे उसके ही रेस्टरेंट में आकर उसे डरा और धमका सकता है. यहां तक कि उसने उसे बिना उस साफ तोर पर यह इंसान उसे पर अत्याचार कर रहा था? वही फाइनली त्रिशा की आवाज सुनकर अभी मन्यू के चेहरे पर स्माइल आ जाती है. इस बार त्रिशा के इल्जामों और उसके गुस्से से भरे हुए चेहरे को देख कर अभी मन्यू को बिलकुल भी गुस्स नहीं हुआ बलकि उसे. त्रिशा शिकायत करते हुए काफी एडोर बल लग रही थी. त्रिशा का चेहरा गुस्से के कारण हलका फूल गया था, जिससे उसके रोजी हार्ड शेप लिप्स और छोटे हो गय थे. ना चाहते हुए भी अभी मन्यू की बार बार नजर त्रिश उसने इस ख्याल को तुरंथी साइट कर दिया. आज के लिए पहले ही काफी हो चुका था और वह फिलहाल त्रिशा को एक साथ इससे ज्यादा शौक नहीं देना चाहता था. नहीं तो शायद त्रिशा डर कर उसे कहीं दूर ना चली जाए जैसे वह पांच साल पहले चली ग ठीक है. अब रोना बंद करो त्रिशा. लो, मैंने तुम्हें छोड़ दिया है. लेकिन याद रखना या केवल अभी के लिए है. ये मत सोचना कि तुम अब इस बार भी मुझसे बच कर कहीं भी भाग सकती हो. तुम्हें अब आना सिर्फ मेरे पास ही है त्रिशा. अब हिमन्यों ने मुस्कुराते हुए एक बार फिर अपना सर जुकाया और अपनी जगह से ही त्रिशा के होटों को एक बार फिर अपने होटों पर तबा लेता है और जल्दी से लाइट स्मूच करके धीरे से फुस-फुसाया. अब हिमन्यों की यह लाइट किस काफी फास्ट थी. त्रिशा को जब तक में रिलाइज हुआ कि आखिर अभिमन्यों ने किया क्या है. तब तक में अभिमन्यों उसके होटों से हट भी चुका था. वही त्रिशा किसी स्टैचू की तरह उसे बस देखती ही रह गई. अभिमन्यों ने त्रिशा को एक मूर्ती की तरह खड़े हुए देखा, तो उसके चहरे पर एक मीठी सी मुस्कान तैर गई. उसको त्रिशा ऐसी हालत में बहुत क्यूट लग रही थी. अभिमन्यों त्रिशा को इसी हालत में पीछे छोड़कर मुस्कुराते हुए पलट कर जाने लगा. पर जैसे उसने त्रिशा को छोड़ा, उसके पैर कमजोर हो गए. त्रिशा ने एक कदम आगे बढ़ाया, लेकिन वह अपने शरीर को नियंतरित नहीं कर सकी. अभिमन्यो अभी पिक्चर देखना तो बाकी ही है. बीस्ट्राइम, तुम्हें और भी बहुत कुछ अभी देखना और महसूस करना है, तुम हर बार ऐसे कमजोर होने का दिखावा नहीं कर सकती. और मैं तुम्हें हर बार ऐसे आसानी से जाने देने वाला भी नहीं दूगा. तुम अभी मन्यू का एक-एक शब्द तृशा के लिए unexpected था. तृशा को यकीन नहीं हुआ, ये बेशर्मी भरे शब्द अभी मन्यू के मुह से निकल रही है. क्या यह इनसान अपनी cruel nature के लिए नहीं जाना जाता है? फिर अचानक से यह इनसान इतना बेशर्म कब से बन गया? अ अभी मन्यू के हर एक मिनट बदलते behavior को देख कर तृशा समझ नहीं पा रही थी कि अभी मन्यू करना क्या चाहता है? क्या वह उसे उसकी की गई गलती के लिए punishment देना चाहता है? या फिर उसे trap करने की कोशिश कर रहा है? उसके शब्दों से तो लग रहा था, जैसे कि वह दोनों में से जो भी हो लेकिन है, तो दोनों चीज डरावनी ही. चाहे वह punishment हो या अभी मन्यू की trap में फसना. अभी मन्यू नाम की खतरनाक बला से जितना हो सके, उतना दूर रहना ज्यादा बेहतर होगा. वही वो बेशर्म शब्द कहने के बाद अभी मन्यू चला गया. जैसे कि वह आज खुद के किये गए कामों से काफी सेटिस्फाई हो. अभी मन्यू बाहर चला गया, उसने बाहर मेज पर रखे खाने पर नजर डाली और फिर से बैट गया. उसका मूड अब पहले से काफी ज्यादा अच्छा था. खुशी ने चुपके से अभी मन्यू को देख रही थी. अभी मन्यू इतना हैंडसं था कि खुशी उसे देख कर शर्मा गई. वह कई बार उपर जाना चाहती थी, लेकिन उसकी हिम्मत नहीं हुई. अभी मन्यू ने बहुत गंभीरता और शालीनता से पुरा खाना खत्म किया. उसे लगा कि घर का बना हुआ साधर को नीचे रख दिया और किचन में छिपे त्रिशा से कहा. मुझे उम्मीद है कि अगली बार लेडी बॉस मेरे लिए इसी तरह का खाना बनाएंगी. अभी मन्यू टेबल से खड़ा हुगया. वह अब जाने के लिए तैयार था. लेकिन अचानक से उसे कुछ याद आया. व अब हैसे मिलने आएगा. क्या ये उसका कोई घर है कि जब मन किया तो मोह उठा कर यहां आ जाएगा. त्रिशा अभी मन्यू को पीछे से जाते हुए गुस्से से घूर रही थी कि. अनेक्सपेक्टेड रूप से अभी मन्यू फिर से पिछे पल्टा, अपना सिर घुमाया और त्रिशा को देखा. उसकी आँखें गहरी और चमक रही थी. उसने शान्ती से कहा, लेडी बॉस की आँखें बहुत गर्म है. इसमें काफी गुस्सा भरा हुआ है. इसे फिलहाल मेरे लिए बरदाश्ट करना मुश्किल है. उम्मीद करता हूँ कि कल तक में ये गुस्स अठ्याओं भीचली. वही अभिमन्यू यह कहने के बाद रुका नहीं, वह अपने लंबे कदम बढ़ाते हुए रेस्टोरेंट से बाहर चला गया. खुशी ने अभिमन्यू की पीट को देख रही थी. वह इतनी एक्साइटिद थी कि उसकी आँखें लगभग लाल हो गई थी. वह त्रिशा के पास भागी. त्रिशा दीदी, आपका मिस्टर अभिमन्यू रायजादा के साथ क्या रिष्टा है? वह किचन में आपको किस क्यूं कर रहे थे? क्या वह आपको पसंद करते हैं? या फिर वह केवल आपका पीछा कर रहा है? खुशी ने त्रिशा की ओर देखा. भले ही त्रिशा ने सबसे साधारन कपड़े पहने हुए थे और उसके चहरे पर कोई मेकप नहीं था. फिर भी वह इतनी सुन्दर थी कि उसे अंदेखा करना असंभव था. खुशी की आँखों में जलन की भावना दिखाई दे रही थ जैसे उसे त्रिशा की खुबसूरती खटक रही हो और अभिमन्यू जैसे हैंडसम आदमी का उसके पीछे आना उसे कुछ खास पसंद नहीं आया था. खुशी ने अपने होट सिकोडे और अपनी धीमी आवाज में बोली, सुन्दर होना अच्छा है. भले ही आपके पास ए ही है त्रिशा दीदी.